हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों। दोस्तों एक बार मैं लेटेस्ट न्यूज़ के साथ एक बार खुशखबरी लेकर आया हूँ नॉन आईटीआई कैंडिडेट्स के लिए, जो लोग रेलवे बोर्ड ग्रुप डी 2018 का फार्म भरने जा रहे हैं उनके लिए है। उन्हें अभी पूरी जानकारी नहीं है कि कितनी वैकेंसियां हैं केवल नॉन आईटीआई कैंडिडेट्स के लिए। अगर वो फॉर्म फॉर्म को जिन्हें जानकारी है वो धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, इसलिए उनके लिए खुशखबरी है जिनको पूरी जानकारी नहीं थी। अब वो जान लें कि क्या ऐसा हुआ है कि खुशखबरी लेटेस्ट न्यूज़ बन गई है। लेटेस्ट न्यूज़ ये है कि जो बासठ हज़ार नौ सौ सात पोस्ट थी उसमें से बहुत ही कम पोस्ट थी नॉन आईटीआई कैंडिडेट्स के लिए, यानी सारी पोस्टें जो थी वो केवल आईटीआई कैंडिडेट के लिए ही थी। मतलब टेंथ प्लस जो आईटीआई कैंडिडेट्स हैं वही उन ट्रेड्स के लिए या वो उन पोस्ट के लिए एलिजिबल थे। चलिए, इसीलिए दोस्तों बहुत दिनों से इस पोस्ट के लिए जो भी है कार्यवाही चल रही थी। कार्यवाही ये है कि मैं आपको ये लेटर दिखा रहा हूँ। लेटर ये, इसकी मैं इस लेटर की पूरी जानकारी दूंगा, इसके लिए आप इस पूरी वीडियो को देखिएगा। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को पहली बार देख रहे हैं दोस्तों, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल से जुड़ जाएं और नीचे रेड कलर की बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इससे जुड़ जाएं। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें दोस्तों। बेल आइकन को प्रेस करने से इनको टाइमली आप लोगों को टाइमली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा दोस्तों। चलिए जान लेते हैं क्या है इस एप्लीकेशन में। एप्लीकेशन ये है उन कैंडिडेट्स के लिए है। पहले तो ये समझ लीजिए कि नॉन आईटीआई कैंडिडेट थे वो कितनी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते थे, केवल 9035 पोस्ट के लिए। ये समझ लीजिए बासठ हज़ार नौ सौ सात पोस्ट के लिए केवल आप नौ सौ पैंतीस, नौ सौ, नौ सौ नहीं दोस्तों, नौ हज़ार पैंतीस पोस्ट के लिए केवल अप्लाई कर सकते थे। समझिए इतनी ज़्यादा वैकेंसी में केवल आप नॉन आईटीआई हैं तो केवल आप 9035 पोस्ट के लिए ही अप्लाई कर पाएंगे। मतलब समझ रहे हैं ना, इतनी बेरोजगारी होते हुए भी उनके लिए इतनी vacancy non ITI candidate railway निकाल रहा है तो फिर क्या होने वाला है दोस्तों। बहुत बड़ी परेशानी वाली बात थी, तो इसका समाधान निकल चुका है। रेल मिनिस्टर जो है उनको एप्लीकेशन लिखी गई है और ज़रूरी है आप लोगों के लिए जानना कि ज़रूरी इसलिए है आप लोगों के लिए जानना कि आपको जिन लोगों ने फॉर्म फिलअप कर दिया है अच्छी बात है, नहीं फिलअप किया है तो उनके लिए भी बहुत अच्छी बात है। ठीक है, तो देख लीजिए क्या है। Pray prayer in request of allowing all non-ITI candidate to be eligible to apply for all the declared post the ex extensions of maximum age limit। मतलब बात इसमें ये हो रही है कि नॉन आईटीआई कैंडिडेट्स जो हैं वो उनको अलाउ कर दिया जाए सभी पोस्टों के लिए, वो सभी पोस्ट में अप्लाई कर पाएँ और एज की जो लिमिटेशन है वो भी बढ़ा दी जाए। यानी एज की जो लिमिटेशन थी वो थर्टी वन थी, थर्टी वन से थर्टी थ्री कर दी जाए दोस्तों। तो ये बात जो की है किन के थ्रू हुई है, ये एप्लीकेशन की गई है चीफ मिनिस्टर, कहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं दोस्तों ये? ये चीफ मिनिस्टर हैं कलकत्ता के। ठीक है दोस्तों, तो कलकत्ता के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनको आप लोग बहुत बहुत धन्यवाद दीजिए कि वो आपके लिए यानी <clears throat> इतनी मेहनत कर रहे हैं। वहाँ के चेयरमैन जी, एप्लीकेशन उन्होंने रेल मिनिस्टर को भेजी हुई है। तो दोस्तों अगर वीडियो मेरी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिएगा और जो भी दोस्त आपसे जुड़े हुए हैं उन सभी को इस वीडियो को शेयर करिएगा, क्योंकि इससे उनको बहुत ही राहत और खुशी मिलने वाली है। दोस्तों अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक करके जाइएगा और दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस चैनल से जुड़ जाइए। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। आपका दिन।